बारिश कम हो रही है, लेकिन फिर भी देश के तमाम ऐसे इलाके हैं जहाँ पर बाढ़ जैसी स्थिति है। बारिश कम, बाढ़ ज्यादा। क्या है इसके पीछे की वजह? अभी तक जो हमने चर्चा की है तमाम पैनलिस्ट ने एक बात क्लियर कही है कि एनक्रोचमेंट सबसे बड़ी वजह है, लेकिन उसके साथ साथ एक ठोस प्लानिंग की भी जरूरत है। कृष्ण मित्र साहब, आप ही के साथ इस सेगमेंट की शुरुआत करते हुए जब हम प्लानिंग की बात करते हैं, बहुत अच्छी बात फैज साहब ने कही कि हमें आने वाले 50 साल के लिए प्लानिंग करनी होगी। देखिए, तरक्की हो रही है, सड़कें बहुत अच्छी बन रही हैं, हाईवे बहुत अच्छे बन रहे हैं, जिनके लिए लगातार पेड़ भी काटे जा रहे हैं, लेकिन क्या उसका विकल्प है? क्या जितनी मात्रा में कटाई हो रही है पेड़ों की या फिर जितनी मात्रा में नदियों का इंक्रोचमेंट हो रहा है, क्या हम उतनी मात्रा में पेड़ लगा रहे हैं या फिर उतनी मात्रा में नदियों को सहेज कर रख रहे हैं या फिर नहीं रख रहे हैं? क्या प्लानिंग होनी चाहिए, कैसे बचाया जा सकता है इसको?
देखिए, मैं थोड़ा बैकग्राउंड दूँगा आपको बहुत संक्षिप्त में।
हम्म।
उन्नीस सौ नब्बे के दशक में भारत सरकार ने ये फैसला किया था कि ये स्टडी हुई थी कि भारतवर्ष में आपदाएँ कब आती हैं और कैसे आती हैं।
हम्म हम्म।
एक तो बाढ़ आती है, दूसरा सूखा पड़ता है।
हम्म।
ये दो आपदाएँ भारतवर्ष में बहुत प्रधान थी। 1990 के दशक में भारत सरकार ने एक हाई पावर्ड कमेटी ऑर्डर करी थी, जिसके चेयरमैन थे मिस्टर के सी पंत। उन्होंने ये बताया कि जब तक के हिंदुस्तान में डिजास्टर मैनेजमेंट प्लानिंग नहीं होगी तब तक के ये चीजें नहीं सुधार सकती। एज ए रिजल्ट उसकी बदौलत डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट बनाया गया 2005 में। 2005 में नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी और नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट इंस्टीट्यूट वगैरह एस्टैब्लिश किए गए।
हम्म।
ये बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, लेकिन अब डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी के दो भाग हैं।
हम्म।
एक तो जिसके चेयरमैन प्रधानमंत्री खुद हैं, दूसरा होम मिनिस्ट्री के अंदर है जिसके की चेयरमैन होम मिनिस्टर है।
हम्म।
दोनों ही सेंटर में है ना। मुझे एक बात नहीं समझ आती कि डिजास्टर मैनेजमेंट डिपार्टमेंट जो है वो रेवेन्यू डिपार्टमेंट में कैसे चला गया, बल्कि मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरनमेंट में क्यों नहीं ऐड किया गया।
हम्म। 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 हम्म।
ये मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरनमेंट का भाग होना चाहिए, जिसमें कि बहुत सारे डिपार्टमेंट्स होने चाहिए, पुलिस होनी चाहिए, एडमिनिस्ट्रेशन भी होना चाहिए, मेडिकल भी होना चाहिए, वगैरह वगैरह बहुत कुछ होना चाहिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
जहाँ तक के रिक्लेमेशन,
सर, क्या आप ये कहना जा रहे हैं कि मंत्रालय तो बनाए गए लेकिन मंत्रालयों के बीच में तालमेल नहीं है और वही एक बड़ी वजह आप देखते हैं कि प्लानिंग सही तरीके से नहीं हो पा रही या फिर एग्जीक्यूशन सही तरीके से नहीं होता?
एक तो तालमेल, हमारा सिस्टम काम करने का क्या है कि हर एक डिपार्टमेंट एयर टाइट कंपार्टमेंट में काम करता है।
हम्म। हम्म।
अगर मेरा ये कमरा है, मेरे ऑफिस का ये कमरा है, मेरे बगल वाले कमरे में क्या हो रहा है हम एक दूसरे से इतनी सीक्रेट रखते हैं कि वो आदमी मेरा आइडिया चुरा के अपना आइडिया ना बना ले।
हम्म। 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 ठीक है।
ये होता है, ये मैंने प्रैक्टिकली ब्यूरोक्रेसी में देखा है।
हम्म।
इस वजह से कोई एक दूसरे से इंटरलिंकिंग नहीं करते।
हम्म हम्म।
मैंने जैसे अभी कहा कि जो एनवायरमेंटल डिजास्टर्स आते हैं, मैन मेड हो या नेचुरल हो, वो एनवायरमेंट के भाग हैं, वो रेवेन्यू में क्यों है?
ठीक है। हम्म। चलिए सर, वो एक वो भी एक मुद्दा है। जाहिर सी बात है कि कोऑर्डिनेशन की कमी और जो कि एग्जीक्यूशन में नहीं होती।
इस, इसमें।